श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। ये उपाय उनके लिए है या महा उपाय कहिए, उनके लिए है जिनको संतान की प्राप्ति नहीं हो रही है। शादी के चाहे बारह वर्ष हो, तेरह वर्ष हो, आठ वर्ष हो, बत्तीस वर्ष तक हो गए हैं, उनको भी इस उपाय से संतान की प्राप्ति हो रही है। अगर आपने सफ़ेद आंकड़े की जड़ कमर में बाँध लिया, दो बार तीन बार ये उपाय कर लिया, फिर भी आपको संतान की प्राप्ति नहीं हो रही है, पशुपति व्रत कर लिया फिर भी नहीं हो रही है, तो हिम्मत ना हारे, भगवान पे विश्वास रखिए। क्योंकि अगर किसी को कोई बीमारी होती है तो एक बार नहीं बार बार डॉक्टर के पास जाता है जब तक कि वह बीमारी पूरी तरह से ठीक ना हो जाए। ठीक वैसे ही आपने एक उपाय किया और फिर आपकी मनोकामना पूरी नहीं हुई तो आपने उपाय करना छोड़ दिया। ऐसा बिल्कुल भी ना करें। अगर एक उपाय से नहीं हुआ तो आप दूसरा उपाय करें, पर भगवान पे विश्वास रखिए। जब आप उपाय कर रहे हैं, जब आपने एक बार डॉक्टर दिखाना शुरू कर दिया है तो बीमारी आपकी ठीक होके ही रहेगी। ठीक वैसे ही अगर आपने उपाय करना शुरू कर दिया है, शंकर के मंदिर जाना शुरू कर दिया है, तो आपकी बीमारी जो है, आपकी जो भी दुख परेशानी है वो ठीक होके रहेगी।
तो आपको बताते हैं कि करना क्या है। सोमवार की अष्टमी तिथि के दिन किसी बेल के पेड़ के नीचे ब्राह्मण दंपत्ति को बैठाकर बच्चे सहित, ब्राह्मण और उनकी पत्नी को उनके बच्चे सहित बैठाएँ और उन्हें घर से खीर बनाकर लाई हुई खीर उन्हें खिलाएँ। उनका खीर खाने के बाद उनके बचे हुए जो खीर है वह आप दोनों पति पत्नी ग्रहण करें और उसके बाद उस बेल के वृक्ष की पूजन आराधना करें और एक दिया जलाएँ महादेव को ये कहते हुए कि आपके घर में वंश की वृद्धि हो। और फिर ब्राह्मण को यथाशक्ति दक्षिणा इत्यादि देकर उनको प्रणाम कर आशीर्वाद ग्रहण करें, विदा करें। तो महादेव तीन महीने के अंदर ही गोद अवश्य भर देते हैं, संतान की प्राप्ति अवश्य होती है। और इस उपाय को करके ना जाने कितने लोगों के घर में रोशनी हो गई, बच्चों की किलकारियाँ गूंजने लगी। तो अगर आपके कोई परिचित ऐसे हैं जिनके बच्चे नहीं हैं तो उन्हें इस उपाय को शेयर अवश्य करें। उपाय बहुत छोटा है, केवल एक दिन करना है और आप पूरी ज़िंदगी फिर संतान के सुख की प्राप्ति कर सकते हैं। जो इस वीडियो को शेयर करेगा उसे भी पुण्य का फल प्राप्त होगा, क्योंकि अगर कोई एक भी इस उपाय को करके किसी एक के घर में भी रोशनी होती है तो महादेव आपके जीवन में भी रोशनी प्रदान करेंगे, क्योंकि आपने दूसरों के जीवन में दिया जलाया है। तो ऐसे ही सुंदर सुंदर वीडियो और उपाय जानने के लिए चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम।